नमस्कार दोस्तों आप शबी का आप बहुत बहुत श्वागते दोस्तों बरवाली का शुन्दिश अब कौन शी बड़ी खुशकबरियां आपको मिलने वाली है बहुत ज़ल जी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जी दोस्तों आप शबी के सामने आज आपके होस उड़ जाएंगे तो दोस्व वीडियो को गम भीरता शेलें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें कि दोस्व यह वीडियो का निर्मान बार बार नहीं होता जिया दोस्व इस वीडियो में आपकी यून की उन शच्चाएं के बारें बात करें वाले हैं जि श्रीराम के सच्चे भक्ति हैं दोस्व सच्ची शरद भावशे आप एक लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्ष में शच्ची मन से लिख दें जय स्री राम के दोस्व अगर आपको भक्ती पर विश्वास है अगर आप भगवान को मानते हैं तो दोस्व हम आप शबी को आप भगवान पर यकीन रखते हैं तो दोस्तों आपके जोनकाल में इश्वर का चमतकार अवशी होगा तो दोस्तों वीडियो को अंतर तक देखिएगा इस वीडियो में हम श्रवी बाते हैं आप श्रव को पिताने वाले हैं जिन से आपका मन बहुत ज़्यदा प्रशन होग तो दोस्तों इन बातों को आप बहुत ही गौर्श सुने कि दोस्तों कोई भी कारण हो कोई भी बात हो सीड़ो मत गुश्रा मत करो जोड़ से मत बोलो मन शांत रखो विचार करो फिर ने रेलो आवाज शे आवाज नहीं मिटती बलके चुप्पी से मिटती है तकलिफ सिर् जुनकाल में रखें जब भी आपकी जुनकाल में परिशानियां आती है जब भी आपको घोर चिंताय शताने लगे तो दोस्तों ये बातें आपकी जुनकाल में बहुती रामबार शावित होने वाली है तो दोस्तों और आपको यह बातें आपको पशंद आई हो तो दोस्त बॉक्स में इन के लिए लिग दे हैं जैश्रिकिष्णा राधे राधे तो आई दोसों से के शाथ बात करते हैं कि उपर वाले का अश्रबाद आपके युनकाल में अब आपको केशा मिलने वाले हैं कौन सी बड़ी खुशकब्री आपको मिलेंगी आपके घर के महल में पारे और शिबड़ी बदलाव देखने को मिलेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं सबसे पहली दोस्तों जिन जिन वेक्तियों ने दो नम्मर चुना है सबसे बहुते दोस्तों आपको बिताते कि आपका शभाव कैसा है आपके चाल-चलन रवाया आपके देनेक दिंचरिया पशंद करते हैं ज्यादा आप दिखावा करना पशंद नहीं करते हैं हलांकि दोस्तों लोग आपको कभी-कभी इग्नॉर भी करते हैं लेकिन दोस्तों आप अपने मन में एक जिद रखते हैं कि दोस्तों हम जो कर रहे हैं वहा कारी शही है दोस्तों यहीं जिद्धी पन आपके हर कारियों में आपको शुपलता भी दिलाते हैं, जैं दोस्अ, हलांकि कभी कबार आपको अपनों से धुक्ता मिला है, आपको मनला प्रिणाम प्राप्त नहीं हो पाते हैं, तो तो फिर्बी आप दिल छोटा मत करना, कि दोस्वों वाश में इश्वर का एक अश्मरन आप शवी के जिवनकाल में कई परकार के शमतकार करेंगे हर परिशानियों शवक को मुख्ति दिरने वाले शावित होंगे हलांके दोस्वों आप तो इश्वर पर बहुत रिज़ा ब्रक्ति भाव पर विश्वास रखते ही और इश्वर भी आपको शमय शमय पर शाथ देता है हलांके दोस्वों कभी-कभी मुश्किल पस्तिती आपके जिवनकाल में भी आता है जब भी आप ज़्यादा चिंटाएं करने लगते हैं तो दोस्वों आपके हर जग अंधेराई अंधेरा आप दिखता है और आपको लगता है कि अब हमारे जिवन बिल्कुल ही विफल रास्ते पर चला है आपका जिवन यहां से अंत होने वाला है लेकिन दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि यह आपकी जुनकाल में विफरित गरहों का भी खेल होशकता है आपकी जुनकाल में आपकी कोई गलती नहीं होती है फिर भी दोस्वों आपको सजा मिलता है तो दोसों याश में आपको मानना है कि ये गरहों का जो चाल है विपरित प्रस्तिती का निर्मान हुआ है जिन से आपको अच्छे कारे करने पर भी विपरित फल मिल रहे हैं तो दोसों याश में आपको बिल्कुल भी माईश नहीं होना है तो दोसों आपकी जुनकाल में अब कौन से बड़े बदलाव करेंगे तो दोसों आपकी जुनकाल में आने वाले श्रमे में आपको केरियर को लेकर बढ़ा ही लाप मिलने वाले हैं क्यों केरियर को लेकर चिंदाएं आपकी जुनकाल में हमेशाथ चलती रहती है आप जोबी कार्य करते हैं उनमें एक बार उनका शमन जरू करते हैं तो दोस्तों आपको बताते हैं कि बहुत ही जल इशुवर का शुरबाद स्रिर्णाम का शुरबाद आप शुवर के जुनकालबर होगा केριर को लेकर आपको सुब समाचारा आपको जिन जिन व्यक्तियों ने एक नम्मर चुना है आपके आपके जी से पहले आपकर आपके वाइपार आपके जनकाल में जूबी देंजरेया में चर रहे हैं दोसों सबसे पहले बता दें कि आपका जो सवभाव है बहुत ही दिलखुस इंसान है आप बहुत ही अच्छी तरिकेशे हर कारियों में मन लागा कर कारी करते हैं दोसों आपका मन जब भी किसी कारी को और जाता है तो दोसों आप उनमें बहुत यदा आकर्शित हो जाते हैं दोस्तों आपका मन करता है कि आम उश्पार्य को और नहीं जाएंगे जो दोस्तों फिर भी आपका दिल और दिमाग रहता है कि उसी पर अटका हुआ रहता है और आप उस चारि को करने में अपना जो रूची और भी बढ़ा लेते हैं और दोस्तों यही शब कारण होता है हमने कई विडियों में बताये हैं कि दोस्तों आप अपने जुन काल में जो भी गुप्ति उजना हैं दोस्तों उनहीं किसी और कि शाक सप्ते बिलकुल बहुत क्यों कुण कौन काल में आने वाले पागवान शुर्य राम के अशिर्वाद से आप शबी की जोनुकाल में कई बड़े महत्मुन बदला हुए हैं, गरओं की जो इस्तती हैं, कभी कबार आपकी जोनुकाल में शुब तो कभी अशुब भी होते हैं, लेकिन दोस्तों जहां इसुब का अशिर्वाद होता है, तो दोसों उन बातों के बारे में आप किसी को भी ना बताएं अपने पड़ोशी को भी ना अपने दोस्त रिष्टेदारों के भी आप किसी भी लाब के बारे में ना बताएं दोस्तों ये आपके लिए आने वाल शुमे में बहुत बड़ा मुल मंतर शाबित होगा तो दोस्तों इन बातों का ध्यान अपने दिमाग में आप जरूर रखें जिया दोस्तों इसके उपरादे दोस्तों अगर आपने तीन नमर चुना है तो दोस्तों आपको बता दे कि आपका जीवन अब तरक्की की और चलने वाले हैं दोस्तों बहुत ज़्यदा जीवन में आपने दुख कि आपको बता दे कि आपको माइश होने की कोई जरूत नहीं अब आपको कोई देंसन कोई जिंदायं करने की आउशकता नहीं कि दोस्तों अब इश्वर का श्मरंड के है, मन में है इश्वर की पूजा करते हैं, इश्वर का श्मरंड करना है, यह दोस्तों यह सबसे बढ़ा आपका अच्छा कारी है कि इश्वर का सुमन करना तो दोसों मन में आप हमेशा इश्वर का सुमन करते रहें भक्ती भाव से आप जूड़े रहें क्यों कहीं न कहीं जब किस्मत आपका साथ जोड़ता है तो दोसों भक्ती भाव और उश्वर की परती जो आपका लगा होता हुआ काम आता है और अज़ जब चमतकार आपकी जुनकाल में आपके कई परकार की कारियों में देखा गया है और दोस्तों अब आने वाले शुमिन में बहुत जल्द आप शबी की जुनकाल में भी बड़ा चमतकार ह आने वाले श्रुम में आपको मिल शक्ते हैं तो दोस्तों आपको सिंधा करने की कोई भी आशकता नहीं है हलांकि दोस्तों आपको आने वाले श्रुम में कुछ बातों का भी ध्यान रखना चाहिए जैसे कि दोस्तों आप जो भी कारिक करें जिन में भी कारिक करें दोस्तों आप उन से दूरी बना कर रखें तो दोसों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का धियान रखना आपका जून फिर से उजबल भविश्म की और बढ़ने वाले तो दोसों गड़ आपको ये बातें पशेंद आयू हो या बातों को आप समझ पाए हैं इन बातों में आपको सच्चा ही लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और कमेंट बॉक्स में सर्चे मन्से जेश राम लिख दें और दोस्तों कर आप चैनल पर भी नए है इस प्रकार की वीडियो और दखना चाहते हैं अपने राशी से जूड़ी तो दोस्तों जरूर चैनल क को भी सब्सक्राइब कर के बेल आइकन को प्रेश कर दें धन्यवाद